नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ डिजिटल और मेरा नाम है मेहंदी गर्ग। आज पूरे हिंदुस्तान की नज़र टिकी है 41 मजदूरों पर। वो 41 मजदूर जो 12 दिन पहले सुरंग के अंदर फंस गए थे। लेकिन 12 दिन इन मजदूरों में हौसला कैसे कायम रहा, कैसे डिप्रेशन और तनाव से दूर रहे ये मजदूर, और इन 12 दिनों में मजदूरों ने सुरंग में क्या क्या किया, इन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो दरअसल बता दें कि एक ओर जहां प्रशासन लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में लगा हुआ है और तेजी से काम जारी है, वहीं उनकी ओर से मजदूरों का तनाव दूर करने के लिए, उन्हें डिप्रेशन से दूर रखने के लिए सुरंग से कई चीज़ें भेजी गई हैं। सुरंग के अंदर कई चीज़ें भेजी गई हैं, जैसे कि प्ले कार्ड्स और खैनी के थैले सुरंग के अंदर पहुंचाए गए हैं, जिससे कि अपने खाली समय में रेस्क्यू को लेकर मजदूर जो हैं वो तनाव ना लें और डिप्रेशन से बच कर रहें। तो ऐसे में तीन पत्ती और रम्मी जैसे खेल खेल कर मजदूर सुरंग में अपना समय व्यतीत कर रहे हैं। फिलहाल सुरंग पर रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान मौजूदा चिकित्सक विशेषज्ञों का भी ये कहना है कि सुरंग में फंसे होने के दौरान मजदूरों को रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर काफ़ी तनाव से बचाने के लिए ये तरीका काफ़ी अच्छा है और उन्हें बिजी रखने के लिए ये बेहतरीन तरीकों में से एक है। साथ ही साथ उनके लिए बहुत सी चीज़ें भी, बहुत सी चीज़ों का भी इंतज़ाम किया गया है। ऐसे में प्रशासन की ओर से बिहार, झारखंड और यूपी के लोगों के बीच जो भारी मात्रा में खैनी का इस्तेमाल किया जाता है, उसको भी सुरंग के अंदर प्रशासन की ओर से उन्हें उपलब्ध कराया गया है। इसी बीच सुरंग के बाहर तैनात प्रमुख चिकित्सक जो हैं, उनका कहना है कि जब उन्होंने सुरंग के अंदर मौजूद 41 मजदूरों से बातचीत की, उनका हाल जाना और वो सुरंग के अंदर कैसे अपना समय व्यतीत कर रहे हैं उस बारे में जानकारी ली, तो मजदूरों ने उन्हें बताया कि अपना समय बिताने के लिए वो सुरंग के अंदर चोर पुलिस जैसे खेल भी खेल रहे हैं। जी हाँ, मजदूर 12 दिनों से अपना ऐसे समय व्यतीत कर रहे हैं। कभी वो कार्ड्स खेल रहे हैं तो कभी वो चोर पुलिस खेल रहे हैं। साथ ही साथ जो खैनी वहाँ के लोग खाते हैं, मजदूर खाते हैं, उस वो भी खाकर अपना समय वो सुरंग के अंदर पास कर रहे हैं। तो ऐसे में हमारी दुआ यही है कि जो 41 मजदूर 12 दिनों से अपने परिवार से दूर हैं और सुरंग में फंसे हुए हैं, तो इन मुश्किल हालातों से जल्द से जल्द ये मजदूर निकलें, जो कि खुशखबरी आज शाम तक आ सकती है और अपने परिवारों से जल्द से जल्द जाकर मिलें। ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए इंडिया न्यूज़।